हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करेंगे दोस्तों बेसिंग हीटर की। जी हाँ दोस्तों, आप इस छोटे से हीटर का इस्तेमाल अपने घर के किचन के बेसिंग में भी कर सकते हो और बाहर के बेसिंग में भी कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये कम कीमत में मिलने वाला सबसे बढ़िया बेसिंग हीटर है दोस्तों। इसको हमने ऑनलाइन परचेस किया, आप भी इसे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरफ से परचेस कर सकते हो। तो सबसे पहले ये हीटर होता कैसा ये मैं आपको बता दूं। जैसा कि आप अभी देख रहे हो, ये पूरा, ये देखिए दोस्तों, ये मेरे जो हाथ में है ये पूरा कंप्लीट हीटर है और इसकी ये वाली पाइप, इसके साथ दोस्तों सिर्फ इसका मैनुअल आता है, बाकी कुछ नहीं। ये एकदम सिंपल और आसान इलेक्ट्रिक हीटर है दोस्तों, जो अपने घर के कोई भी बेसिंग में लग जाता है। जैसा कि आप देख रहे हो, ये इसका पाइप है, इसको सिर्फ ऊपर यहाँ पे रखना है और इसकी अटैचमेंट कर देने की एकदम सिंपल तरीका है दोस्तों। आप देख सकते हो, सिर्फ आपको अटैच कर देना है, ये आपका बेसिंग हीटर पूरी तरह से यूज करने के लिए रेडी हो जाएगा। इस तरह से ये असेंबल होने के बाद आप अपने लोकल का कोई भी प्लम्बर बुला लीजिए और इसे आप अपने बेसिंग में फिट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका बेसिंग के बाजू में प्लग ऊपर के साइड में तो आप वायर बाहर से भी रख सकते हो, या फिर ये जो इजी फिटिंग होती है, जी हाँ, प्लम्बर इसे इजीली कर लेता है। आपको शायद आता है तो ठीक बात है, नहीं तो प्लम्बर के हाथ से कर लीजिएगा। ये देखिए, इसकी वायर अंडरग्राउंड भी हो जाती है दोस्तों, और उसके साथ ये कोई भी बेसिंग में इजीली फिट हो जाता है। और बेसिंग को अटैच करने के लिए इसके साथ ये दिया हुआ है दोस्तों, तो आप प्लम्बर के हाथ से इसकी फिटिंग कर सकते हो। अब जैसे आप इसे बेसिंग में फिट करते हो दोस्तों, तो उसके बाद ये यूज करने के लिए एकदम रेडी हो जाता है। जैसे मान लो ये बेसिंग में फिट हो चुका है और आपने इसे प्लगिंग कर दिया, तो यहाँ पे इसका ऑन करने के बाद डिस्प्ले ऑन होता है दोस्तों। उस डिस्प्ले पे पानी जो आ रहा है, जी हाँ दोस्तों, जो गर्म पानी आ रहा है उसका टेम्परेचर भी यहाँ पे मेंशन होता है। ये छोटा सा डिस्प्ले भी आता है। इसको दोस्तों अगर आपको नॉर्मल वाटर यानी सादा पानी चाहिए, अभी फिलहाल ये ऑफ है, बीच में इसको ऑफ कट आउट दिया हुआ है, तो आप इसमें ये साइड में अगर घुमाते हो तो नॉर्मल वाटर सादा पानी आता है, और अगर आपको गर्म पानी चाहिए तो आप इसको इधर के साइड में घुमा दीजिए तो ये गर्म पानी इसमें से आना शुरू हो जाएगा। अगर आपको कम, थोड़ा हल्का गर्म पानी चाहिए तो आप इस वॉल को पूरा खोल दीजिए, और ज़्यादा गर्म पानी चाहिए तो वॉल को थोड़ा कम खोलिए तो ज़्यादा गर्म पानी आएगा। साथ ही दोस्तों स्विच को बार बार ऑन ऑफ करने की जरूरत नहीं, अगर आप इसको बीच में कर दोगे तो इजीली यही से ऑफ हो जाता है पूरा हीटर। पानी तो ऑफ हो गई, साथ में हीटर भी ऑफ हो जाएगा। तो इसका इस्तेमाल आप अपने घर के बेसिंग में कहीं भी कर सकते हो। किसी तरह का कोई मेंटेनेंस प्रॉब्लम आ जाता है तो आप इसे डायरेक्टली यहाँ से खोल के इसका मेंटेनेंस भी कर सकते हो। वैसे इसमें सालों साल किसी तरह की कोई दिक्कत आती नहीं है। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। जी हाँ दोस्तों, तो ये अगर ऑफलाइन आप अपने मार्केट से परचेस करते हो तो मात्र ये 900 से 1000 रुपए में आपको मिल जाएगा। ऑनलाइन इसका प्राइस थोड़ा महंगा है, कोई वेबसाइट पे 1200 में मिल रहा है, कोई वेबसाइट पे 1300 में मिल रहा है, तो कोई वेबसाइट 1500 तक भी इसे बेच रही है। आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों से इसे परचेस कर सकते हो। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।